Hello friends, स्वागत है आप सबका मेरे यूट्यूब चैनल जिसका नाम है Vikas31Tech। तो जैसा कि आपको thumbnail से पता लग ही गया होगा कि इस वीडियो में मैं आपको सिखाने वाला हूं कि आप kinemaster से YouTube thumbnail कैसे बना सकते हैं, वो भी सिर्फ पाँच मिनट के अंदर। एक एच डी क्वालिटी का thumbnail और एक अट्रैक्टिव thumbnail मैं आपको बनाना सिखाऊंगा। ये thumbnail बनाना बहुत ही ज़रूरी होता है और आप इसे जितना अट्रैक्टिव बनाएंगे उतने ज़्यादा लोग आपकी वीडियो के ऊपर क्लिक करेंगे और आपके व्यूज़ उतने ही ज़्यादा इंक्रीज़ होंगे। तो वीडियो को पूरा लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। वीडियो को शुरू करने से पहले अगर आप मेरे चैनल पे न्यू हैं तो इसे प्लीज़ सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन बेल को भी ऑन कर लें ताकि आपको मेरी आने वाली नई नई वीडियोस की नोटिफिकेशंस मिलती रहें। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं।
तो फ्रेंड्स, हम आ चुके हैं अपने मोबाइल की स्क्रीन के ऊपर। जैसे कि आप देख सकते हैं, इसमें सबसे पहले हमें kinemaster जो आपकी एप्लीकेशन है उसके अंदर जाना है, उसे ओपन कर लेना है। ये ओपन कर ली है मैंने। उसके बाद हमें यहाँ पे ये जो प्लस का आइकन है इसके ऊपर क्लिक करना होता है, तो इस पर क्लिक करेंगे हम और इसमें हमें एस्पेक्ट रेशियो जो होता है वो सिलेक्ट करना पड़ता है। तो मैं आपको बता दूं कि YouTube thumbnail के लिए हमेशा आपको सिक्सटीन रेशियो नाइन, सोलह रेशियो नाइन में ही रखना है, तो हम इसको सिलेक्ट कर लेंगे। उसके बाद हमें यहाँ से सबसे पहले एक बैकग्राउंड चूज़ करना होता है, तो इसमें हम सबसे पहले बैकग्राउंड पे क्लिक करेंगे। तो यहाँ से जैसे मैं एक ब्लैक बैकग्राउंड ले लेता हूँ और इसे यहाँ से डन कर देता हूँ। तो आप देख सकते हैं ब्लैक बैकग्राउंड आ गया। अब इसको हम आगे कर देंगे। उसके बाद अब हमें एक और बैकग्राउंड लेना है, अगर इसके ऊपर मतलब दो दो आपको वाइट और ब्लैक में बनाना है तो यहाँ से लेयर के ऊपर जाएंगे। उसके बाद यहाँ से आप मीडिया में जाएंगे और यहाँ से एक और बैकग्राउंड सेलेक्ट कर लेंगे। जैसे मैं वाइट कर लेता हूँ, तो आप देख सकते हैं ये यहाँ पे आ गया है। तो इस तरीके से आप दूसरा भी इसमें यूज़ कर सकते हैं। यहाँ से अभी इसे डिलीट कर देते हैं। उसके बाद मैं इसमें बताता हूँ आपको, मैं सबसे पहले इसमें पिक अपलोड करता हूँ अपनी कोई। यहाँ से लेयर पे जाएंगे, उसके बाद मीडिया में जाएंगे और वहाँ से अपनी कोई भी एक पिक इसमें अपलोड कर देंगे। जैसे मैंने ये वाली पिक इसमें अपलोड कर दी है। आप इसको यहाँ से पकड़ के साइड में कर सकते हैं, आप इसको बड़ा कर सकते हैं। यहाँ पे बड़ा कर देता हूँ, इसको थोड़ा सा नीचे कर देता हूँ, यहाँ पे कर दिया। उसके बाद यहाँ बाहर क्लिक कर देना है। तो ये ऑटोमेटिक मेरा बैकग्राउंड इसका वाइट था, इसलिए मुझे यहाँ पे दूसरा बैकग्राउंड लगाने की ज़रूरत नहीं पड़ी। आप ट्रांसपेरेंट इमेज लगाएं जिसमें आप यहाँ पीछे अपनी मर्जी से कोई भी बैकग्राउंड लगा सकते हैं, ठीक है। उसके बाद इसमें क्या करना है, उसके बाद यहाँ पे हमें टेक्स्ट लिखना है। तो सबसे पहले हम लेयर पे जाएंगे और इसमें हमें ये टेक्स्ट का ऑप्शन मिलता है यहाँ पे।
तो यहाँ पे टेक्स्ट पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे लिख देंगे अपना टेक्स्ट जो हम लिखना चाहते हैं, kinemaster। उसके बाद यहाँ से ओके कर देंगे। आप देख सकते हैं इसको पकड़ के यहाँ से यहाँ पे ले आएंगे, इसका साइज़ थोड़ा सा बड़ा कर देंगे। उसके बाद आप इसमें और क्या-क्या कर सकते हैं, यहाँ पे ये आपको लेफ्ट साइड में थ्री डॉट दिखाई दे रहे हैं, इसके ऊपर क्लिक करके आप ये देख सकते हैं। यहाँ पे डुप्लीकेट बना सकते हैं इसी का, मतलब कॉपी कर सकते हैं इसकी। ब्रिंग टू फ्रंट, फ्रंट में तो ये है ही, ब्रिंग फॉरवर्ड भी है, सेंड बैकवर्ड भी कर सकते हैं, सेंड टू बैक भी कर सकते हैं, सेंट्रल हॉरिजेंटली कर सकते हैं और सेंटर वर्टिकली कर सकते हैं। ठीक है, ये सारे ऑप्शन यहाँ पे अवेलेबल हैं। अब ये हमें फ्रंट पे रखना है तो हम इसे छेड़ेंगे नहीं। यहाँ से ये इसका कलर चेंज कर सकते हैं आप, जैसे इस पर क्लिक करके मैं चाहता हूँ इसका कलर रेड में, ठीक है, ओके कर देंगे तो ये रेड में हो गया। अब इसमें यहाँ पे हम स्क्रॉल डाउन कर सकते हैं इसे, तो हम यहाँ से इसकी एक आउटलाइन ले लेंगे, आउटलाइन में इसको लेबल कर लेंगे। यहाँ से भी हम कलर चूज़ कर सकते हैं, जैसे मैं वाइट ले लेता हूँ, तो इसको ओके कर देंगे। तो ये आप देख सकते हैं अब थोड़ा अच्छा लग रहा है देखने में। यहाँ से इसे भी ओके कर देंगे, ये देख सकते हैं kinemaster ऐसे आ गया। उसके बाद इसमें मैं आपको ये बाहर क्लिक कर देंगे। उसके बाद मैं इसमें आपको इमेज भी एक और डाल के दिखाता हूँ। लेयर पे क्लिक करेंगे, उसके बाद मीडिया में जाएंगे और वहाँ से वो kinemaster की इमेज यहाँ पे इसे अपलोड कर देंगे। इसको यहाँ पे मूव कर लेंगे, ये यहाँ पे लिख रख देंगे, ये आप देख सकते हैं, और बाहर क्लिक कर देंगे, ये आ गया kinemaster। आप इसके साइज़ को और थोड़ा सा बड़ा कर सकते हैं, ये हो गया। अब यहाँ पे और टेक्स्ट इसमें ऐड करते हैं। उससे पहले मैं आपको चलो YouTube thumbnail लिखना बता देता हूँ। सबसे पहले यहाँ से टेक्स्ट लेंगे, यहाँ पे लिखेंगे YouTube, या अलग-अलग ही रहने देते हैं, YouTube लिखते हैं, ओके कर देते हैं, इसको बड़ा कर देते हैं, यहाँ से यहाँ पे ले आते हैं इसको। उसके बाद यहाँ से हटा देते हैं, फिर से लेयर पे जाएंगे, यहाँ से मीडिया पे जाएंगे और यहाँ से डाउनलोड में जाएंगे। यहाँ पे जो मैंने YouTube का आइकन डाउनलोड कर रखा है वो यहाँ से कर देते हैं। अब इसे छोटा कर लेंगे थोड़ा, और आप यहाँ से इसे चाहे तो क्रॉप भी कर सकते हैं। स्क्रॉल डाउन करेंगे, ये क्रॉपिंग का ऑप्शन मिलता है आपको, यहाँ से इसे, ये थोड़ा सा बाहर जा रहा था इसलिए यहाँ से क्रॉप कर लेते हैं इसको, ऐसे कर देते हैं, ऐसे कर लिया। उसके बाद ओके कर देंगे। उसके बाद आपको यहाँ पे क्लिक करना है, इस पर डबल क्लिक करके इसको यहाँ से पकड़ के यहाँ पे ले आएंगे, यहाँ पे इसे छोटा कर देंगे थोड़ा सा, ठीक है, इतना ठीक है।
उसके बाद आप जो ये यूट्यूब है इसको हम कलर कर सकते हैं। इसमें जैसे मैं रेड कर देता हूँ या इसमें मैं आउटलाइन कर देता हूँ, इसे तो वाइट ही रहने देता हूँ, वाइट ही ओके रखता हूँ। नीचे स्क्रॉल करता हूँ और इसमें आउटलाइन डाल देता हूँ, इनेबल करके यहाँ पे डाल देता हूँ रेड, ओके, ठीक है, ये ऐसा दिखेगा। उसके बाद इसे ओके कर देंगे। उसके बाद दोबारा इसी पे क्लिक करेंगे और यहाँ से इसे स्क्रॉल डाउन करेंगे नीचे ही, यहाँ पे आपको एक ये शेडो का ऑप्शन मिल जाएगा, इसके ऊपर क्लिक करेंगे, इसे भी इनेबल करेंगे और यहाँ से इसका कलर सेलेक्ट करेंगे। मैं इसे जैसे वाइट कर देता हूँ, यहाँ से ओके कर देंगे तो आप देख सकते हैं पीछे इसका शेडो आ गई है। अब अच्छा लग रहा है देखने में भी। तो नीचे यहाँ पे हमें अब यहाँ बाहर आ जाएंगे। अब नीचे हमें लिखना है Thumbnail, तो यहाँ पे दोबारा टेक्स्ट में जाएंगे, यहाँ से आप Thumbnail लिख सकते हैं, Thumbnail ओके कर सकते हैं। उसके बाद आप इसके साइज़ को यहाँ से पकड़ के बड़ा कर देंगे, इसे यहाँ पे लिख देंगे और बड़ा कर सकते हैं इस तरीके से। और यहाँ पे आप एक चीज़ और कर सकते हैं इसमें, अगर आपको ये फॉन्ट स्टाइल पसंद नहीं आता तो आप यहाँ पे ए ए पे जाएंगे, यहाँ से आप फॉन्ट चेंज कर सकते हैं कोई भी। मैं ये वाला सिलेक्ट करता हूँ, सिलेक्ट करके ओके कर दिया तो आप देख सकते हैं ये ऐसा हो गया। और इसमें भी मैं यही वाला सिलेक्ट कर लेता हूँ, बोल्ड इटैलिक नोटो वाला, ये ऐसे हो गया, देख सकते हैं अच्छा लग रहा है अब। उसके बाद यहाँ बाहर क्लिक कर लेंगे, दोबारा इस Thumbnail पे जाएंगे, इसको भी ऐसे ही बना लेंगे। यहाँ पे इसको तो वाइट ही रहने देंगे, इसमें स्क्रॉल डाउन करेंगे, नीचे आउटलाइन डालेंगे, इसमें आउटलाइन में इसे इनेबल कर लेंगे पहले और यहाँ से कलर सेलेक्ट कर लेंगे, जैसे रेड, ओके कर देंगे। उसके बाद इसमें भी हम दोबारा इस पर क्लिक करेंगे, स्क्रॉल डाउन करके इसमें भी शेडो लगा देंगे। शेडो पे क्लिक किया, इनेबल किया, यहाँ से कलर सेलेक्ट करा, जैसे वाइट, ओके कर दिया। तो आप देख सकते हैं ये इस तरीके से बन गया YouTube thumbnail. यहाँ से इसको सिलेक्ट करके इसको थोड़ा सा यहाँ रख देंगे। उसके बाद और भी इसमें थोड़ा सा टेक्स्ट ऐड कर देते हैं। तो आप देख सकते हैं मैंने ये कुछ और टेक्स्ट इसमें ऐड कर दिया है। इसके बाद इसमें मैं आपको एक चीज़ और बताता हूँ, जैसे आपको किसी टेक्स्ट में कुछ एडिट करना है तो आप इस पर क्लिक करेंगे और यहाँ से इस कीबोर्ड वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। यहाँ से देख सकते हैं आप कुछ भी इसमें वापस ऐड कर सकते हैं। अब इसमें मैं आपको एक और चीज़ करके दिखाता हूँ। उसके बाद यहाँ पे लेयर पे जाएंगे और यहाँ पे आप इसके बाद मीडिया में जाएंगे, यहाँ से एक बैकग्राउंड सेलेक्ट कर लेंगे, जैसे मैं ये वाला कर लेता हूँ।
और इसको थोड़ा सा बड़ा कर लेंगे, यहाँ पे यहाँ पे ले आएंगे इसे और यहाँ से इसको ये थ्री डॉट्स पे क्लिक करके सेंड टू बैक कर देंगे और इसे यहाँ से क्रॉपिंग पे आएंगे और इसे थोड़ा सा यहाँ क्रॉप कर लेंगे। इसको भी यहाँ से नीचे ले आएंगे, ओके कर देंगे। उसके बाद जैसे हमें इसे थोड़ा सा और बड़ा कर देते हैं, इसको थोड़ा सा बड़ा कर लेंगे, ठीक है। यहाँ हल्का सा क्रॉप कर लेंगे नीचे से, ये हो गया। यहाँ से अगर आप चाहें ये सॉलिड कलर है, इस कलर को यहाँ से चेंज कर सकते हैं। जैसे ये वाला कलर करना चाहें तो ये ये वाला कलर हो जाएगा। तो ये आपका thumbnail बनके तैयार हो गया है। तो इस तरीके से आप kinemaster से अपने लिए यूट्यूब वीडियोस के लिए YouTube thumbnail बना सकते हैं। इसमें फ्रेंड मैं आपको एक चीज़ और बता दूं कि आपको ये बनने के बाद सेव कैसे करना है। यहाँ पे आपको ये दिखाई दे रहा है, इसके ऊपर क्लिक करना है लेफ्ट में और यहाँ पे कैप्चर एंड सेव के ऊपर क्लिक करना है। इस पे आप जैसे ही सेव करेंगे ये आपकी गैलरी में एज ए फोटो सेव हो जाएगा।
तो फ्रेंड्स, उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो अच्छे से समझ में आ गई होगी और आपको पता लग गया होगा कि आप kinemaster से एक YouTube thumbnail कैसे बना सकते हैं अपनी वीडियोस के लिए। अगर वीडियो अच्छी लगी हो, आपको पसंद आई हो तो इसे लाइक ज़रूर करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। Thank you.